जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। ज़िंदगी बहुत हसीन है, कभी हंसाती है तो कभी रुलाती है, लेकिन जो ज़िंदगी की भीड़ में भी खुश रहता है, ज़िंदगी भी उसी के सामने सिर झुकाती है। माना कठिनाई आने से आदमी अकेला हो जाता है, लेकिन कठिनाई आने पर ही व्यक्ति सफल हो पाता है। कभी किसी की भावनाओं के साथ मत खेलो, हो सकता है आप ये खेल जीत जाएं, पर ये पक्का है कि उस इंसान से आप हमेशा के लिए हार जाओगे। जी हाँ दोस्तों, बात कर रहे हैं कुंभ राशि के 16 अप्रैल 2020 राशिफल की। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज आपके लिए शुभ अंक रहने वाला है दो और शुभ रंग रहने वाला है लाल। दोस्तों, सबसे पहले आज का पंचांग जानेंगे। बैसाख कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि है और गुरुवार का दिन है। नवमी तिथि शाम छः बजकर बारह मिनट तक रहेगी और उसके बाद दशमी तिथि शुरू हो जाएगी। इसके साथ ही शाम पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक विद्या ग्रहण करने और कोई भी विधि सीखने में सफलता दिलाने वाला साध्य योग रहेगा। इसके अलावा पूरा दिन पार करके देर रात ग्यारह बजकर छः मिनट तक श्रवण नक्षत्र रहेगा। श्रवण नक्षत्र के दौरान राज्याभिषेक, गृह निर्माण, प्रशासन कार्य, ध्वजारोहण, नामकरण आदि शुभ कार्य किए जा सकते हैं। आइए अब बात करते हैं डेली राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज का दिन बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है आपके लिए। घर पर काम कर रहे कर्मचारियों का काम आज समय से पूरा हो सकता है। आज आपको आय के नए स्रोत भी मिलेंगे। सोशल वर्कर्स आज लोगों की सहायता करने में जुटेंगे। जीवन साथी के साथ रिश्तों में और मिठास बढ़ेगी। इसके साथ ही कार्यों में जीवन साथी का पूरी तरह से सहयोग मिलेगा। लव मेट्स की बात करें तो लव मेट्स के रिश्तों में चल रही अनबन आज समाप्त हो सकती है। आज आप धीरे धीरे सफलता की ओर आगे बढ़ेंगे। संतान पक्ष को सामाजिक और व्यवहारिक ज्ञान में निपुण करने की कोशिश आप कर सकते हैं। किसी को अप्रिय कहकर नाराज़ बिल्कुल ना करें, नहीं तो विरोध में खड़े हो सकते हैं। माता पिता आपकी तरक्की से प्रसन्न रहेंगे। दोस्तों, आज आपके लिए विशेष उपाय ये रहेगा कि तुलसी माँ की पूजा करें, साथ में कपूर जलाएं और सूर्य देव को जल अर्पित करें। इससे आपके जीवन में आने वाली सभी बाधाएं दूर होंगी, नकारात्मक शक्ति आपके आसपास से दूर हो जाएंगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।